हरिपूर कला में गाली गलोज की विवात को लेकर हुई मार्पीट घायलों को आनन पानन में आसपाच के लोगों की दुआरा इलाज के लिए सामुदाइक स्वास्त केंद मुर्ली गंज लाया गया जहां पर 50 वर्षिय कुमो यादव, 45 वर्षिय पतनी मानो देवी एवं 18 वर्षिय पुत्र दीपक कुमार को प्रात्मिक उपचार किया गया जिसमें कुमो यादव के हाथ तूटने की बात कही जा रही है वहीं 45 वर्षिय मानो देवी की स्थीती को गंभीर देखते हुए उन्हें बहतर इलाज के लिए मधेपुरा रेफर कर दिया गया उप्तमार पीच मामले में पीरिता के पुत्र 18 वर्षिय दीपक कुमार ने चार नाम दर्ज के खिलाफ मुर्णी गंज थाने में आवेदन दे कर प्रात्मिकी दर्ज कर नियाए की गुहार लगाई है ततपश्चात बहतर इलाज के लिए मा की स्थिती को गंभीर देखते हुए उन्हें जन्नायक करपूरी ठागुर मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल ले जाया गया जहां इलाज के दौरान रातरी के करीब 11 बजे 45 वर्षिय मानो देवी की मौत हो गई जानकारी देते में मुल्ली गंज थाना अध्यक्ष अखिलेश कुमार ने बताया कि 21 दिसंबर 2021 को दीपक कुमार के दिये गए आविदन के आलोक में मामला दर्च कर लिया गया है नाजद अभी युक्तों की गिरफतारी कर जेल भेजा जाएगा कांड को लेकर अनुसंधान करता अरविंद कुमार मिश्रा तमाम बिंदूओं पर गहन जांच कर रही है वो हएर घुरा टाप रहा था वहां से आया हो लोग मेरे मा ऐसी मेरे भीमार ये पापा bon किस चीज को बिवाद लेकर चल रहां कुछ चीज को ने विवाद कर रहा है वह से आप उसी में है ने देशे है होinis जिनके साथ मार पिटुए कौन है आपके मतलब वह बरकवा अलग से भी है जो नांब वड़काем aur के वारी जो मिर्ताक कोन है मा कोसते नाम म मां कर भाटार की ब्सने करने observed काफी मारपीट चले मिर्थिका कौन है आपके क्या नाम है उनका आपका कितना उम्र क्या हो रहा हुआ पचास घर हमारे सनवादाता संजीफ कुमार की रिपोर्ट